नमस्कार, मेरा नाम है ईशा भंडारी और आप देख रहे हैं Vocal News Shahdol. दिखाने के लिए चौराहे पर इलेक्ट्रिक सिग्नल की व्यवस्था लागू तो कर ली गई है, लेकिन जब उसके अनुरूप व्यवस्था लागू करने की बात आती है तो प्रशासन पीछे हटती हुई नजर आने लगती है। शहर के किसी भी चौराहे में लेफ्ट टर्न का पता ही नहीं है, जहां नजर फेर दो वहां अतिक्रमण ही अतिक्रमण देखने को मिलता है। जिन लोगों को बाएं ओर जाना है उनको भी सिग्नल के हरे होने का इंतजार करना पड़ता है। इसी वजह से हर समय जाम की स्थिति बनी रहती है। इन व्यवस्थाओं की जिम्मेदारी नगर पालिका प्रशासन की है, लेकिन इनका काम केवल कागजों तक ही सीमित होकर रह गया है। हमेशा की तरह अतिक्रमण हटाना तो दूर की बात है, यहाँ तो जेब्रा क्रॉसिंग भी नहीं बनाया गया है। अपनी मर्जी से सिग्नल के पास वाहन अपनी मर्जी से खड़े कर देते हैं लोग। इन चौराहों में से इंदिरा चौक की यदि हम बात करें तो ये सबसे अधिक मात्रा में अव्यवस्था यहाँ दिखाई पड़ती है। कहने को तो चौक है, लेकिन यहाँ पांच दिशाओं की ओर से सड़क आकर मिलती है। वाहनों के जमाव न ही की जाए तो बेहतर है। सबसे ज्यादा परेशानी लेफ्ट टर्न को लेकर के होती है। अब ऐसी हालातों में प्रशासन सामने निकल करके नहीं आएगी तो आखिरकार कब आएगी? अब कोई दुर्घटना हो जाती है यदि इसके चलते, तो क्या प्रशासन इसकी जिम्मेदारी लेगी? क्या प्रशासन लोगों की जरा भी सोचेगी? क्या प्रशासन को लोगों से कोई मतलब नहीं? इन सबका उत्तर नहीं ही मालूम होता है आज की हालत देखकर। प्रशासन का ये रवैया जल्द से जल्द बदलने की जरूरत है। और जब इसके चलते नगर पालिका अध्यक्ष से बात की गई तो वो कहती हैं कि इस दिशा पर जल्द से जल्द काम होगा। हर प्रशासनिक व्यक्ति जैसा बोलता है। ऐसे समय में लोगों को भी समझदारी से काम लेने की जरूरत है। जितना हो सके उतना कम प्राइवेट वाहनों का इस्तेमाल करें, पब्लिक वाहनों का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करने की कोशिश करें। धन्यवाद। आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, और यदि फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक और फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।